हेलो फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है हमारे चैनल RK GK TRICK पर फ्रेंड्स। और ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ हम आप लोगों के बीच में आ गए हैं फ्रेंड्स। जो फ्रेंड्स पटवारी की वैकेंसी का लंबे टाइम से इंतजार कर रहा था, अब उनकी इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई है फ्रेंड्स। हाँ फ्रेंड्स, आप लोग सभी तैयारी में लग जाओ क्योंकि राजस्थान पटवारी का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। कई दोस्तों का मेरे पास व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहा था कि सर हम राजस्थान पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उनका एक और सवाल है, क्या इसमें सीईटी लागू है या नहीं है, क्या बिना सीईटी वाले भी इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, या इसमें क्या-क्या डिटेल है जो आपके लिए काम आएगी, सभी पर हम डिटेल से बात करेंगे। उससे पहले अगर कोई भी दोस्त अगर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड नहीं हुआ है या राजस्थान जो पटवारी का ग्रुप है या अन्य किसी वैकेंसी से संबंधित कोई भी इंफॉर्मेशन प्राप्त करनी है या राजस्थान पटवारी से संबंधित कोई भी इंफॉर्मेशन प्राप्त करनी है तो अस्सी अट्ठावन पिचासी तेरह पिचहत्तर हमारा व्हाट्सएप नंबर है। व्हाट्सएप पर आप लोग हमें मैसेज व कॉल भी कर सकते हो। किसी भी वैकेंसी से संबंधित जानकारी के लिए आप हमें जरूर व्हाट्सएप पर मैसेज करना फ्रेंड्स। तो कई दोस्तों का मैसेज आया था कि सर कितने पदों पर यह वैकेंसी आएगी, तो वैकेंसी तो आपकी तीन हज़ार पदों पर यह वैकेंसी आएगी। चलो फ्रेंड्स देखते हैं इसके बारे में डिटेल से जानकारी। राजस्थान पटवारी भर्ती में देखते हैं आयु सीमा देखेंगे पहले कितनी से कितनी रहेगी आपकी। राजस्थान पटवारी भर्ती - 2024 के लिए न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 40 वर्ष रखी गई है। यानी जिस विद्यार्थी की उम्र 18 प्लस है और 40 वर्ष के लगभग है वह भी इसमें आवेदन कर सकता है। भर्ती में आयु की गणना 2024 को आधार मानकर की जाएगी। इसके अलावा ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी और आरक्षित वर्गों को सरकार के नियमानुसार अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाएगी फ्रेंड्स। तो ये तो नॉर्मल बात थी। और देखते इसके बारे में जानकारी। पटवारी भर्ती से संबंधित जो इन्फॉर्मेशन है सबसे बड़ी यही इन्फॉर्मेशन है। कई दोस्तों का व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहा था कि सर क्या इस वैकेंसी में सीईटी लागू है या नहीं है, क्योंकि कई लोगों ने सीईटी की एग्जाम नहीं दी थी और कई लोगों ने सीईटी की एग्जाम दी थी लेकिन नंबर कम है उनके। तो सभी का एक ही क्वेश्चन है। कल से मेरे पास व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहा है कि सर इसमें सीईटी लागू होगी या नहीं होगी। तो देख लेते एक बार। कुछ अभ्यर्थी ये पूछ रहे हैं कि क्या पटवारी के रिक्त पदों पर भी भर्ती समान पात्रता परीक्षा सीईटी के अंतर्गत की जाएगी। जी हाँ, अब पटवारी के रिक्त पदों पर भर्ती सीईटी के माध्यम से की जाएगी। यानी इसमें फ्रेंड्स सीईटी लागू है, समान पात्रता परीक्षा इसमें लागू होगी। जिन दोस्तों ने सीईटी की एग्जाम दी थी वही इसमें आवेदन कर सकते हैं। अदरवाइज इसमें जो लोग सीईटी की एग्जाम नहीं दे पाए, सीईटी की एग्जाम नहीं दे पाए वो लोग इसमें आवेदन नहीं कर सकते। और राजस्व मंडल अजमेर ने दो हज़ार नौ सौ अट्ठानवे पदों पर पटवारी भर्ती हेतु अर्थना बोर्ड को भेज दी गई है। यानी इसका नोटिफिकेशन कब से फॉर्म शुरू हो रहे हैं यह भी एक बार देख लेते हैं। तो जो भी दोस्त सीईटी के एग्जाम दिया था वही इसमें आवेदन कर सकता है, अन्यथा अन्य अन्य व्यक्ति जो जिसने सीईटी की एग्जाम नहीं दी वह इसमें आवेदन नहीं कर सकता। और कई दोस्तों का मैसेज आ रहा था कि सर फॉर्म कब से शुरू होंगे। फॉर्म तो आप सभी को मालूम है कि जून के फर्स्ट वीक से आपके फॉर्म शुरू हो जाएंगे राजस्थान पटवारी भर्ती के। तो जून से आपके फॉर्म शुरू हो जाएंगे और तैयारी में लग जाओ आप लोग सभी दोस्त। तीन हज़ार पदों के लगभग ये भर्ती आ रही है और अच्छी वैकेंसी है और इसमें सी ए टी लाग, लागने से इसमें आप लोगों को फायदा है फ्रेंड्स। और जिन लोगों ने सी ए टी की एग्जाम नहीं दी वो लोग इसमें आवेदन नहीं कर सकते। और आप लोग राजस्थान पटवारी के ग्रुप में ऐड हो जाओ और इन्फॉर्मेशन जैसी आती है सबसे पहले आपको व्हाट्सएप के माध्यम से प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो अस्सी अट्ठावन पिचासी तेरह पिछहत्तर हमारा व्हाट्सएप नंबर है फ्रेंड्स। सभी को धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।